मजहब के मानने वाले हैं, चाहे जितने भी मजहब हैं हमारे देश के अंदर, हम सबको चाहिए कोर्ट का जो मामला चल रहा है हमें कोर्ट की मदद करनी चाहिए और उस जगह को छोड़ देनी चाहिए मुसलमानों को।
ज्ञानवापी मस्जिद में सर्वे के दौरान प्राप्त शिवलिंग एवं तमाम हिंदू देवी देवताओं के विग्रह, खंडित विग्रह और तमाम चिन्ह मिलने के बाद मिली जुली प्रतिक्रिया सामने आई है। जहां हिंदू पक्ष इस स्थान को हिंदुओं को सौंपने की बात कर रहा है, देवबंद के एक मुस्लिम नेता ने इस स्थान को हिंदुओं को पूरी तरह सौंपने की वकालत की है। इस नेता ने, जो राष्ट्रीय मुस्लिम मंच देवबंद के जिला संयोजक हैं, राव मुशर्रफ अली, इन्होंने यहाँ तक कह दिया है कि विवादित स्थान पर इस्लाम में नमाज अदा करना नाजायज़ है, यह स्थान विवादित है, इसलिए यहाँ अदा की गई नमाज कबूल नहीं होगी, इसे तुरंत हिंदू पक्ष को सौंप देना चाहिए। नमस्कार साथियों, BBTChannel में आपका स्वागत है। आइए इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करते हैं कि किसने क्या कहा है। वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, आपको सारी बात समझ में आएगी।
मजहब के मानने वाले हैं, चाहे जितने भी मजहब हैं हमारे देश के अंदर, हम सबको चाहिए कोर्ट का जो मामला चल रहा है हमें कोर्ट की मदद करनी चाहिए और उस जगह को छोड़ देनी चाहिए मुसलमानों को। वो तो दूसरों का पूजा स्थल है, वहाँ पर मंदिर थी और मंदिर तोड़ करके जो है मस्जिद बनाया गया था। हमें पता लगा है कि 8 से 12 तक फुट तक का जो है वो शिवलिंग मिला है वज़ू खाने के पास में। तो हम सबको चाहिए जितने भी भारत में सभी मजहब के मानने वाले हैं, चाहे जितने भी मजहब हैं हमारे देश के अंदर, हम सबको चाहिए कोर्ट का जो मामला चल रहा है हमें कोर्ट की मदद करनी चाहिए और उस जगह को छोड़ देनी चाहिए मुसलमानों को।
इस संदर्भ में सब लोग बयान तो दे रहे हैं, साधु संत या मुस्लिम उलेमा और मुल्ला मौलाना, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार जो खामोश थी, उत्तर प्रदेश सरकार के कई मंत्री इसमें एकाएक रात में टूट पड़े। जैसे ही उनको खबर लगी कि सर्वे के दौरान वहाँ शिवलिंग मिला है, कुछ विग्रह मिले हैं, तो उस हिसाब से उन्होंने भी अपने अपने बयान देने शुरू कर दिए हैं। आइए सबसे पहले उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के बयान को देखते हैं। केशव प्रसाद मौर्य ने अपने ट्विटर हैंडल अकाउंट पे ट्वीट करते हुए लिखा है कि सत्य को आप कितना भी छुपा लीजिए, लेकिन एक दिन सामने आ ही जाता है, क्योंकि सत्य ही शिव है।
फिर आगे उन्होंने कहा है, बाबा की जय हो महादेव। इसी प्रकार प्रदेश के कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र देव सिंह, इन्होंने कहा है, अपने ट्वीट कर कहा है, जिसका न आदि है न अंत है, भगवान शिव की महिमा अनंत है। ये प्रसन्नता है इन्होंने झलक रही है इनके बयान से। तीसरा जो बयान आया है मंत्री सुरेश खन्ना जी का आया है। सुरेश खन्ना जी भगवान शिव के एक चित्र को अपने ट्विटर हैंडल अकाउंट पे पोस्ट करके सिर्फ इतना ही लिखा है, महादेव। सबसे आश्चर्यजनक बयान है बेबी रानी मौर्य जी का, मंत्री बेबी रानी मौर्य जी का बयान है, सत्य ज़्यादा देर नहीं छुपाया जा सकता, सत्य ज़्यादा देर नहीं छुपाया जा सकता, गौतम बुद्ध जी ने कहा था। बेबी रानी मौर्य बौद्धिस्ट हैं और कल बुद्ध पूर्णिमा थी, इस दिन इनका यह ट्वीट महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश के एक अन्य मंत्री जयवीर सिंह जी ने अपने ट्विटर हैंडल अकाउंट पे कहा है, सत्य को आप कितना ही छुपा लीजिए, एक दिन सामने आ ही जाता है, क्योंकि सत्य ही शिव है। बाबा की जय, हर हर महादेव। ये जयवीर सिंह ने डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के ट्वीट को ही अपने ट्विटर में ट्वीट करके इस बात पे खुशी जाहिर की है कि ज्ञानवापी मस्जिद के सर्वे के दौरान वहाँ पे भगवान शिव की प्रतिमा, भगवान शिव का शिवलिंग और अन्य विग्रह चिन्ह, तमाम खंडित खंभे आदि, निशान आदि मिले हैं। इस पे वो लोग पसंद हैं। लेकिन साथियों, सर्वे की रिपोर्ट अभी एक दो दिन बाद कोर्ट में दाखिल होगी और उसके बाद कोई कोर्ट उस पर कोई डिसीजन लेगा। इस संदर्भ में मस्जिद पक्ष की ओर से सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हो रही है। वीडियो बनाने तक की खबर नहीं आई थी। इस प्रकार देखा जाए कि जो भूचाल मचा हुआ है पूरे देश के अंदर, ज्ञानवापी मंदिर और मस्जिद प्रकरण जो इस समय चल रहा है, इसमें सत्य की खोज क्या करना है। सीधा सीधा ऐतिहासिक तथ्य है, इतिहास में बताया गया है, दिखाया गया है, लोग सब जानते हैं। अब अदालत में चूंकि मामला है तो अदालत में इसे सिद्ध होगा, उसके बाद ही इस पर कोई फैसला आएगा। क्योंकि इस देश में जमहूरियत है, जमहूरियत में अदालत जो फैसला देगी उसको सभी पक्ष मानने को बाध्य होते हैं। बस साथियों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। हमारे चैनल पे मेहमान हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। हम इस प्रकार का वीडियो बनाते रहते हैं। Thank you, thank you very much.